नमस्कार दोस्तों, मैं कुणाल कालरा आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे date of birth number 28 कि 28 डेट ऑफ बर्थ को जो लोग पैदा होते हैं उनका नेचर कैसा होता है। डेट ऑफ बर्थ वाले वीडियोस में मेरे सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्स आ रहे हैं। हालांकि जब मैंने वीडियो शुरू किए थे तो मैं सोच रहा था डेट ऑफ बर्थ पे क्या बनाऊं, कोई देखेगा नहीं देखेगा, मगर जैसे जैसे मैंने डेट्स के वीडियो देखे हैं अपने, उन पे सबसे ज़्यादा कमेंट्स और सबसे ज़्यादा उस पर जिसे हम कहते हैं पसंद किया जा रहा है कि डेट ऑफ बर्थ के। मैं खुद ये कहता हूँ कि जो डेट ऑफ बर्थ के बारे में मैं बता रहा हूँ कि वो बिल्कुल एक्यूरेसी नहीं है, एक्यूरेसी बहुत कम है उसमें, मतलब बिल्कुल नहीं है, मतलब एक्यूरेसी कम है। मैं सिर्फ एलिमेंट्स के और प्लैनेट्स के बेस पे प्रेडिक्शन करता हूँ। जो भी डेट ऑफ बर्थ के बारे में बताता हूँ तो समझ लीजिए वो बेसिक डेट ऑफ बर्थ के बारे में बता रहा हूँ। इसके अंदर इस नेचर की चांस की बात है कि मेरी प्रेडिक्शन 50-60% आप लोगों, कई लोग तो 100% भी लिखते हैं, मैच कर रही है। कोशिश करता हूँ मैं पूरी बताने की, मगर इसमें जो और चेंजेस दिखेंगे ना आपको, वो अगर हमारे पास बर्थ मंथ नंबर और ईयर नंबर भी जुड़ जाते हैं और डेस्टिनी नंबर भी जुड़ जाते हैं तो ये काफ़ी हद तक और चेंजेस लाते हैं। तो मतलब जो मैं बता रहा हूँ ये समझ लीजिए 50-60% आपके साथ मैच करना चाहिए। कोशिश करता हूँ उतनी क्लैरिटी के साथ साथ आपको बता सकूँ। तो आज हम बात करेंगे 28 नंबर की, 28 यानी 28 तारीख। अब इसमें आप ध्यान से देखिए, इसमें moon भी है, saturn भी है, मगर इन दोनों को अगर टोटल कर दे तो Sun भी है। अब ये जो कॉम्बिनेशन Sun और saturn का बन रहा है तो ये अपने आप में एक ऐसा कॉम्बिनेशन है जो कॉन्फ्लिक्ट्स डालता है। मगर ये नंबर खराब नहीं है, नंबर बड़ा मजेदार नंबर है। खानदानी पैसा, खानदानी सपोर्ट इनके पास तकरीबन रहता है। मैक्सिमम 28 नंबर मैंने देखा है जिनको, जिनसे नुकसान बहुत होता है। ये नहीं नुकसान नहीं होगा, नुकसान बेचारों के पास लिखा हुआ है, ये नहीं कि वो जान के करते हैं। कौन जान के नुकसान करता है? मेरे भी बिजनेस में लॉस हुए हैं तो जान के थोड़ी करता है कोई भी, कोई नहीं करता, मगर लिखे होते हैं तो चांसेस बनते हैं। तो 28 वालों के साथ पहले ये बेचारे बहुत नुकसान करते हैं, चाहे हस्बैंड का पैसा ले लो, भाई मतलब ससुराल का पैसा या खानदान का पैसा, मतलब पेरेंट्स का पैसा ज़्यादा होने के चांसेस होते हैं। तो ये पैसा इनसे एक बारी टाइम पे एक झटका इनको मोटा देता है ख़राब करने का। नहीं दिया तो बहुत अच्छी बात है, कुछ नंबर्स ऐसे होंगे जो सेविंग नंबर्स होते हैं जो बचा लेते हैं, मगर ज़्यादातर चांसेस हैं इनके साथ लॉस इनके पास आता है। अब ये मूड स्विंग्स का नंबर है, देखिए इसमें दोनों चीज़ें साथ जुड़ रही हैं, moon और saturn. ये अपने आप में मूड स्विंग्स देता है। ये कैसे देता है? इसका मन करता है मैं ना सामने वाले के साथ बहुत करूं, बहुत अच्छा करूं, चाहे बहनों के साथ, भाइयों के साथ, या पार्टनर, लाइफ पार्टनर को सब कुछ बताऊं, लाइफ पार्टनर को मैं इतना खुश करके रखूं।
मगर अगर लाइफ पार्टनर बातें खींचने वाला निकल गया, थोड़ा सा टेढ़ा निकल गया, तो फिर वहीं से जूते भी पड़ते हैं, फिर वो बर्दाश्त भी नहीं होते। जूते पड़ते भी हैं मगर अगर लिमिट से ज़्यादा पड़े तो फिर ये मारेगा भी, क्योंकि इसके पास वन नंबर भी बहुत स्ट्रांग है, वन एक लिमिट तक बर्दाश्त करता है। एट बहुत स्ट्रांग है, दान देने की आदत है, किसी के साथ करना है तो इतना दे देना है उसको, बाद में फिर मूड भी खराब होता है क्योंकि टू भी है, टू का मन भी तो वीक है, इमोशंस है, दिल में आए। एट में रियल इमोशंस है, एट के इमोशंस और टू के इमोशंस में बहुत फ़र्क है। टू वाला तो हर जगह ही दिलदार रहता है, एट वाला जहाँ लगता है उसको ये गरीब को मेरी ज़रूरत है, यहाँ सामने वाला नीडी है, तो वो नीड पूरी करेगा। तो ये समझ लो गिवर नंबर है ये ज़्यादातर। वन है तो इसको स्ट्रांगली बचा लेता है, वन ना हो तो ख़राब करता है। तो ये ज़रूरत से ज़्यादा कर देते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा करते हैं, फिर रिस्पॉन्स में नहीं मिलता तो वो इनका लॉस में कह लो या इनका मन परेशान होता है उस तरफ ले लो। लाइफ पार्टनर और पेरेंट्स के बीच में इनकी डिस्टर्बेंस रहने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। At the age of thirty five, close to thirty five, parents की और मतलब उसमें, हाँ इसमें मैटर करते हैं संस्कार। अगर आपके संस्कार या कुछ आ, ऐसे हैं मतलब जिसके अंदर हम इन लॉज को बहुत ज़्यादा, जिसे हम कहते हैं कि बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट देते हैं, क्योंकि आजकल वो आजकल तो न्यूक्लियर फैमिलीज हो गई है ना। पहले जो शादियां होती थी उनके अंदर एक जॉइंट फैमिलीज़ के अंदर जाते थे, तो अगर वो जॉइंट फैमिलीज़ के अंदर हैं तो ये समझ लीजिए कि वो कॉन्फ्लिक्ट्स हो ना हो चलेगा, मगर ज़्यादातर इनकी डिस्टर्बेंस रहेगी इन लॉज के साथ, मतलब कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम्स आ जाएंगी। ये नहीं कि ये गलत होते हैं, करते नहीं, करते अपनी तरफ से ज़्यादा ही हैं, मगर फिर भी कुछ ना कुछ ऐसा हो जाएगा कि जिसकी वजह से इनको प्रॉब्लम्स आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये लाइफ पार्टनर और पेरेंट्स के बीच में इनका डिस्टर्बेंस रहेगा। एक हम देख सकते हैं इनके अंदर कि अगर इसमें अब नंबर्स कुछ ख़राब होते हैं, अब कुछ नंबर जुड़ेंगे तो इनके अंदर चेंजेस आएंगे। इनके साथ थ्री जुड़ेगा, मान लो मार्च में पैदा हुए हैं तो फिर ये ज़्यादा इन लॉज की तरफ ध्यान देंगे, फिर इतनी प्रॉब्लम नहीं आएगी। फोर जुड़ गया तो प्रॉब्लम आएगी। फोर जुड़ने से क्या होगा, ये ऑटोमेटिकली हम मतलब ये समझ लीजिए ऐसा कॉम्बिनेशन बन जाएगा जो स्ट्रेट फॉरवर्ड बन जाएगा। इसको बदतमीज़ी भी कहा जाती है कि स्ट्रेट फॉरवर्ड आपने किसी के मुंह पे कुछ भी बोल दिया, कुछ गलत ज़बान बोल दी, तो वो कॉम्बिनेशन बन जाएगा। इसके साथ सिक्स जुड़ जाएगा तो अलग कॉम्बिनेशन हो जाएगा। टू मल्टीपल हो गए तो ज़्यादा इमोशनल हो गए, मन ज़्यादा दुखी होगा, छोटी छोटी बातें पे दिल। अब टू कैसे भी जुड़ सकता है, दिसंबर का भी टू जुड़ सकता है या आप फरवरी का भी टू जुड़ सकता है। तो ये कुछ कॉम्बिनेशंस जुड़ेंगे, कुछ बनेगा, तो उसके बाद एक नेचर तकरीबन कुछ लेके ऐसा आएगा। मगर जो मैंने इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की कि अट्ठाईस वालों के साथ जो दो तीन चीज़ें आपको मैंने बताई हैं कि ये रहेंगी, आ, कि एक बार नुकसान होने का और ये मतलब पेरेंटल बिजनेस में या पेरेंटल काम में जाने के चांसेस ज़्यादा हैं। खानदानी प्रॉपर्टी, खानदानी विरासत की रॉयल्टी मिलने के चांसेस इनको थोड़े से ज़्यादा होते हैं। आशा करता हूँ मेरी दी गई जानकारी ठीक लगी होगी। जल्दी मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।